वैसे तो आपने कई तरह के modak खाए होंगे, चावल के, बेसन के, पर ये स्पेशल modak जो आज मैं बनाने वाली हूँ इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये है Oreo Modak. Modak की जो ये फ्यूजन recipe है झटपट से बन जाती है और बच्चों को तो बहुत पसंद आती है क्योंकि ओरियो उनको वैसे ही बहुत पसंद है। तो चलिए बनाते हैं Oreo Modak. इसे बनाने के लिए हमें लेने हैं तीन packet ओरियो के टेन टेन रुपीज़ वाले, और जो ये क्रीम होती है वाइट वाली इसे एक सेपरेट बाउल में निकाल लेंगे। ये क्रीम फेंकनी नहीं है, इसे हम यूज़ करेंगे फिलिंग की तरह। मैं इस वीडियो में आगे बताऊंगी। अब इसको अलग रख दें। जो ये बिस्किट थे सारे मैंने इसमें से क्रीम निकाल दी है। अब इसे अच्छे से ब्रेक कर देंगे हाथ से, रफली तोड़ देना है इसको। बढ़िया से इसके एक मिक्सचर बनाएंगे हम, मिक्सी में इसे डालेंगे और इसे ग्राइंड करेंगे कोर्सली पल्स पे तीन चार बार। देखिए इस तरीके का पाउडर बन जाना चाहिए। अब इस पाउडर को हम बाउल में निकाल लेंगे। जो ये ओरियो को हमने ग्राइंड किया है, इसका पाउडर फॉर्म बनाया है, इससे हम बनाएंगे एक मिक्सचर। इसमें ऐड करेंगे एक से सवा चम्मच के करीब fresh malai. घर की मलाई मैंने यूज़ की है यहाँ पे। रूम टेम्परेचर पे होनी चाहिए मलाई ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। स्पून से मिक्स नहीं हो पाएगा तो स्पून हटा दें और इसे हल्के हाथ से गूंदें, जैसे आप आटा गूंदते हैं। एक डो की फॉर्म में ले आए इसे। तो मज़ा आ रहा है ना? मुझे भी बहुत मज़ा आ रहा है इसे बनाने में। तो Oreo Modak को बनाना बहुत ही आसान है। मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिए और देखिए कितने टेस्टी डिलीशियस Oreo Modak बनके तैयार होते हैं गणपति जी के भोग के लिए। तो तैयार है हमारा ये ओरियो का डो। अब हम तैयार कर लेते हैं इसके अंदर की फिलिंग। जो हमने क्रीम निकाल के रखी थी उसके अंदर ऐड करेंगे दो से तीन चम्मच Desiccated Coconut और साथ ही ऐड करेंगे एक चम्मच fresh malai. इस फिलिंग में हमने Desiccated Coconut इसलिए ऐड किया है ताकि जो कोकोनट का फ्लेवर है उससे फिलिंग में एक चार चांद लग जाए, और मलाई हमने इसलिए ऐड करी है ताकि अच्छे से ये जो मिक्सचर है वो बाइंड हो जाए। इसे भी एक डो की फॉर्म में गूंद लेंगे। जब ये डो तैयार हो जाए तो हमें इससे रेडी करनी है ये छोटी-छोटी बॉल्स। थोड़ा सा मिक्सचर हाथ में लेना है और इस तरीके से हथेली के बीच में इसे रोल करना है ताकि मिक्सचर स्मूथ हो जाए और कोई क्रैक्स ना रहे। ऐसे ही बाकी मिक्सचर से सारी बॉल रेडी कर लेंगे। अब modak के ना सांचे मार्केट से आसानी से मिल जाते हैं, बहुत सारी शेप्स में आते हैं। ये मीडियम साइज़ का सांचा है और इसके अंदर एक पिन होती है, उसे रिमूव करके इसे ओपन कर लेंगे। उसके अंदर घी से ग्रीस करेंगे। आप ब्रश की मदद भी ले सकते हैं। मैं अभी हाथों से इसे घी से ग्रीस कर रही हूँ। इसे बंद करके इसमें ऐड करेंगे ओरियो का जो मिक्सचर हमने रेडी किया था उसे थोड़ा सा लेंगे और अच्छे से इसमें दबा दबा के पूरा फैलाएंगे। अगर आप इसे अच्छे से नहीं भरेंगे तो जो शेप है modak की वो नहीं आ पाएगी। तो मिक्सचर अच्छे से फिल करना है और उसे अच्छे से शेप देनी है फिल करके। फिर जो हमने अंदर फिलिंग ऐड करनी है जो हमने तैयार की थी, फिर उसके ऊपर यही मिक्सचर लगा के इसे बंद कर देना है। एक्स्ट्रा मिक्सचर हटा देना है और इसे प्रेस करना है। तो तैयार है हमारा modak. इसे खोलेंगे तो बढ़िया सा टेस्टी सा modak तैयार है गणपति जी के भोग के लिए। कम से कम Ingredients के साथ तैयार हो जाता है ये और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आने वाला है ये। झटपट से बनाइए और झटपट ही ख़त्म हो जाएगा, मेरी गारंटी है ये। मुझे लिख के बताइएगा कमेंट बॉक्स में कैसी लगी आपको ये रेसिपी। ऐसी ही बढ़िया बढ़िया टेस्टी recipes फेस्टिवल के अकॉर्डिंग मैं लेके आती रहूँगी। तब तक के लिए good bye, take care, don't forget to like, share and subscribe.